Hello viewers, welcome back to my channel तो आज की वीडियो हिमाचल जी के पर है जो भी H.P.T.E.T. की तियारी कर रहे हैं उमके लिए बहुत ही important वीडियो है तो आज की वीडियो में हम glacier की बात करेंगे हिमाचल में जो भी glacier है उनके कुछ एक questions करेंगे तो glacier को शिगडि भी कहा जाता है की नाम से भी जाना जयता है कौन ग्लेशर लाहॉल्सपिती की चंद्रा घाटी में, तो इसका अंसर होगा हमाचल में से कौछ तॉ क कंन्ड़ होगा हमाचल के कांगड़ा जिले में, तो इसका अंसर ऑप्षिण में से कोई नहीं होगा क्योंकि कांगडा में बड़ा भंगाल हिमनत पाया जाता है हिमाचल प्रदेश में ग्लेशर से बनी जीलें कितनी है तो इसका अंसर होगा 249 सेवन्थ क्वेशन है 1962 से 2001 के बीच ग्लेशर क्षेतर में कितनी कमी आई है सबसे दुद्धाइब क्लीशर से ईसका सबसे बड़ा शिगड़ी का नाम हैता है हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशर माने जाता है इस ग्लेशर की लंबाई 25 किलो मेटर है और इस ग्लेशर से चंदरा नदी को पानी मिलता है Next question है हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशर यानि हिमानी कौन सा है तो हिमाचल का सबसे बड़ा ग्लेशर बड़ा शिगडी है Next question है समुंदर तल से मुक्किला ग्लेशर ग्लेशर की उचाई कितनी है तो मुक्किला ग्लेशर की उचाई 6478 मीटर है बड़ा शिगडी क्या है पक्षी है, पहाडी चोटी है C option है नदी या D है हिम्नद तो बड़ा शिगडी क्या है एक हिम्नद है जो लाहौल स्पीति मिस्तित है Next question है बड़ा बंगाल ग्लेशर से कौन सी नदी का उद्गम होता है तो बड़ा बंगाल जो ग्लेशर है उससे रावी नदी का उद्गम होता है तथा ये जो है वो कांगरा के पीर पंजाल शेणियों की ढालों पर सिथ है Next question है बड़ा शिगडी क्लेशर से किस नदी को पानी प्रापत होता है तो बड़ा शिगडी जो लाहौल्स पीती में स्थित है इससे चंदरताल जो जील है वो बनी है तथा इससे जो है वो चिनाव नदी को पानी प्रापत होता है नेक्स्क वेशन है दुधोन और पारवती ग्लेशर किस जिले में स्थित है तो इसके option है चमबा किनोर कुलु या फिर मंडी तो कुलु में जो है वो दुधोन और पारवती दोनों ग्लेशर पाए जते हैं इन दोनों की लंबाई 15 किलोमेटर है और इन दोनों से पार्वती नदी को पानी मिलता है पार्वती नदी को पानी देने वाला मुल्किया तथा मियार ग्लेशर किस जिले में स्थित है तो इसका उतर होगा ला हॉल्स पिती